कभी कभी हम बात करते हैं कि कविता आयास से आती है, कभी कहते हैं अंदरूनी हरकत से आती है, लेकिन कविता या भजन या अंदर के जो शब्द है वो कभी कभी आध्यात्मिक एक्सपीरियंस के तौर पे भी आते हैं। मेरा ये मानना है बापू कि जीवन की कई बातें ऐसी है कि जो हमने जानी नहीं है। जानी इसलिए नहीं है कि हम खुद ऐसी सिचुएशन में गए नहीं हैं। अभी जो अरुण भाई ने बताया, फिगर्स बताया थर्टी थ्री परसेंट वाला, वो आज हमने जान लिया तो कल I am sure while going to the dining hall we shall be careful कि हम हमारे खाने के डिश में कोई झूठा तो नहीं छोड़ रहे हैं, इतना ही ले। That simple word can guide us for many days. If word can guide, why not the experience itself? ऐसे ही एक्सपीरियंस ऐसा नहीं है कि शिक्षण जगत में है, लाइफ में बहुत है, लेकिन वो डिवाइन है। ऐसी एक छोटी सी बात दूसरी रखकर मैं मेरी बात संपन्न करूंगा। मैं अभी लोक भारती में अरुण भाई के हाथ के नीचे काम कर रहा हूं और we are trying to develop a unique university for India where we work for the rural innovation. हमारे यहाँ जो बच्चे आते हैं वो गांव से आते हैं, छोटे-छोटे गांव से आते हैं। सतुआ बाबा जी का वहाँ पे एक बड़ो, बहुत बड़ा सा स्कूल है, आश्रम है बगल में, और यहाँ जो आते हैं वो रूरल बातें सीखने के लिए ही आते हैं। वो गाय जहाँ है वो गौशाला में कैसे, जैसे कल बापू बता रहे थे कि बछड़े में के बीच में जब बच्चा जाएगा तो माँ उसको खींच लेगी। ऐसा ही वो भांडदेव जी के एक्सपीरियंस में हुआ। जब बच्चा समुद्र में गया होता तो माँ बनकर वो भांडदेव जी खुद उनको खींच लेते। ऐसे एक्सपीरियंस वो ले रहे हैं बापू। वहां से बहुत अच्छी बातें यह है कि अगल बगल में कितनी छोटी छोटी बातें ऐसी है कि उनके ऊपर एक एक कथा समर्पित की जा सकती है। पहचानते हम नहीं हैं, हम गए नहीं हैं, we have not explored, और इसीलिए ये बात मैं रख रहा हूं। <clears throat> We do prefer to go to Switzerland, but we have never tried to visit Samadhiyala.
हम लोग जानते हैं, क्यों जानते हैं? समढ़ियाला नाम हमारा पहचाना हुआ है। क्यों पहचाना हुआ है? वहाँ एक कथा हो चुकी है, लेकिन वो एक्सपीरियंस है जो spiritual experience, non believing experience, जो हम मान नहीं सकते ऐसे जो एक्सपीरियंस है, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। हमको मालूम है कि सौराष्ट्र की धरती को संत सुरा और शूर की धरती कहते हैं, लेकिन एक बात ऐसे है कि कोई एक व्यक्ति ऐसी हो सकती है कि जो संत भी हो, सती भी हो और सुर भी हो, शायद नहीं हो सकती। लेकिन मेरा जो रिसर्च है वो बता रहा है कि Ganga Sati was the only identity to be sant, to be sati and to be शूर। यहाँ पे मीनिंग कोई अलग है, वो मैं उसके गहराई में नहीं जा रहा हूँ, लेकिन क्यों ऐसा हुआ? एक छोटा सा लोक भारती से 22 किलोमीटर दूर एक छोटा सा जगह है जिनका नाम સમઢિયાળા है। બાપુ તો बहुत प्यार से અમારું સમઢિયાળું એમ કહીને એને બોલાવે છે. ભારતભરના કોઈ પણ કથાકાર, કોઈ પણ ભજનીક, કોઈ પણ લોક સાહિત્ય કલાકારના મોઢેથી જેનું ભજન ન ગવાયા હોય એવું બને નહીં, એવું વ્યક્તિત્વ એ ગંગા સતી છે. ભજનનો કેટલો સ્ટોક? બાવન ભજન, only fifty two, not more than that. And how she did it? कभी कभी हम बात करते हैं कि कविता आयास से आती है, कभी कहते हैं अंदरूनी हरकत से आती है, लेकिन कविता या भजन या अंदर के जो शब्द है वो कभी-कभी आध्यात्मिक एक्सपीरियंस के तौर पे भी आते हैं। गंगा सती का पूरा जीवन हमारे सामने है, लेकिन मैं एक छोटी बात कर दूं। वो पहले से, बर्थ से, राइट फ्रॉम द बर्थ, ऐसे परिवार में पली थी। मेरा तो ऐसा भी बापू एक आकलन है कि यदि हम मीराबाई के साथ किसी का तुलना करना चाहें, करना नहीं चाहिए, फिर भी एक ऊंचाई पे दोनों को रखना है तो मीराबाई के साथ गंगा सती को रख सकते हैं। मीराबाई ने संघर्ष में से भक्ति का मार्ग लिया और गंगा सती जी ने एकदम सरलता में से भी भक्ति का मार्ग लिया। ऐसा नहीं है कि जब दुख पड़ता है तभी ईश्वर याद आता है। बहुत अच्छा सा उनका परिवार चल रहा था। कहड़ संग कलुभा गोहिल के साथ उनके मैरिज हुए थे। <clears throat> I am talking about one eight six four, eighteen sixty four की मैं बात कर रहा हूँ।
लेकिन बहुत अच्छा ये हुआ कि कहड़संग और गंगा सती दोनों धर्म परायण थे और बहुत ही अपना जीवन पूरा दिन वो ईश्वर सेवा में व्यतीत करते थे। गांव में कोई डिस्टर्ब ना करे इसलिए गांव से बाहर लेकर एक छोटी सी जमीन पे उन्होंने मकान बनाया। वहां भजन प्रभाव चलता था, वहां पे संतों की सेवा पूजा चलती थी और उनका गुजरा चलता था।